इन लोगों का Union बहुत देर से होगा। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है उर्वशी जोशी और ये है मेरा channel triple three Highpriestess. बहुत से लोग जो इस जर्नी में हैं, जिस टॉपिक पे इस चैनल पर मेनली मैं वीडियोस बनाती हूँ अवेकनिंग असेंशन जर्नी में जो लोग हैं और डिज़ायर के लेवल पे स्टक है, डिज़ायर के लेवल पे अटके हुए हैं, किसी पर्सन के लिए उन्हें बहुत डिज़ायर है, बहुत सोल कनेक्शन फील होता है। कई लोग उसको अपना ट्विन फ्लेम कहते हैं, कई लोग उसको अपना सोलमेट कहते हैं, कई लोग उसको अपना divine connection, past life connection, बहुत कुछ मानते हैं, क्योंकि एक सुपर कनेक्टिविटी, एक सोल कनेक्टिविटी उस पर्सन के साथ जो है फील होती है। बहुत इमोशनल कनेक्शन है उस पर्सन के साथ और बहुत सारे लोग जो है वो Union चाहते हैं। अच्छी बात यह है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका Union हुआ भी है, वो साथ में हैं, वो खुश हैं और वो अपने आगे के जो गोल्स हैं अब उनके ऊपर फोकस कर पा रहे हैं, क्योंकि जो डिज़ायर थी वो, वो तो फुलफिल हो गई। जो इच्छा थी, जो रिलेशनशिप की ख्वाहिश थी, पता नहीं कितने जन्मों से रही होगी, वो तो पूरी हो गई। तो जब वो पूरी हो गई तो वो फुलफिल्ड हैं, भरपूर फील कर रहे हैं और वो अपने आगे के जो गोल्स हैं उनके ऊपर फोकस कर पा रहे हैं। मेरे अंडर खुद, मैं खुद साक्षी हूँ, पिछले पाँच सालों में मेरे ही अंडर कितने ही लोगों के जो हैं वो Union हुए हैं। मैंने उनका दुख देखा जब वो सेपरेशन में थे, उनको रोते हुए सुना है, उनको उनकी काउंसलिंग करी है, उनकी हीलिंग करी है और वो खुद भी बहुत पॉजिटिव एफर्ट्स लगा रहे थे और कमाल मिरेकल मैंने देखा कि वो फिर से जुड़े, शादियां हुई हैं, खुश हैं, आगे की तरफ फोकस कर पा रहे हैं, जीवन में आगे जिस तरफ बढ़ना है उसकी तरफ फोकस कर पा रहे हैं। तो ऐसे कितने ही लोग हैं जिनका मैंने देखा कि Union हुआ है इन पाँच सालों में, अपने डिज़ायर कनेक्शन के साथ उनका जो है Union हुआ है। ऐसे कनेक्शंस को कई लोग जो हैं divine connection, twin flame connection, soulmate, ये सब कहते हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जिस पर्सन के आने के बाद आपकी स्पिरिचुअल awakening होती है, जिस पर्सन के आने के बाद आपके जो है चक्रास खुलते हैं, आपका Subconscious माइंड एक्टिव होता है, जिस पर्सन के आने के बाद आप आध्यात्मिक चीज़ों में आने लगते हैं, आपकी आध्यात्मिक ग्रोथ होती है, ऐसा कनेक्शन जो है वो आपका स्पिरिचुअल काउंटर पार्ट है। क्योंकि इसके आने के बाद जो है आप आध्यात्मिक चीज़ों में जा रहे हैं, आध्यात्मिक जो प्रैक्टिसेस हैं, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस वो कर रहे हैं और आपकी जो है सोल एवोल्यूशन हो रही है, आपकी जो चेतना का स्तर है वो बढ़ रहा है, बहुत सी चीज़ें आपको समझ आ रही हैं, सत्य और ज्ञान की तरफ आप आगे बढ़ रहे हैं, कॉन्शियसनेस लेवल जो है हाई हो रहा है। तो ऐसा कनेक्शन, ऐसा पर्सन जिसकी वजह से आप प्योरिटी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और जिसकी वजह से आपका शुद्धिकरण हो रहा है, ऐसा पर्सन जो है वो स्पिरिचुअल काउंटर पार्ट है। कई लोगों के Union हुए हैं, वो खुश हैं, काफ़ी खुश हैं, काफ़ी काम किया है उन्होंने खुद के ऊपर और अब जो है दोनों के दोनों किसी अच्छे काम से जो है जुड़े हुए हैं। कोई बहुत बेहतरीन काम वो कर रहे हैं, ऐसा कोई काम कर रहे हैं जिससे समाज का भी कल्याण हो रहा है। कई ऐसे भी हैं। मतलब इतनी प्योरिटी है उन दोनों के अंदर कि वो खुद इतनी लाइट बन चुके हैं कि अब उनकी वजह से बहुत सारे और लोगों के जीवन में भी प्रकाश आ रहा है। तो कुछ ऐसे इतने इतने हाई वाइब्रेशनल टाइप के भी हैं जिनके यूनियंस हुए हैं। कई ऐसे भी आएँगे जिन्होंने अपने ऊपर काम नहीं किया, लेकिन उन्होंने जो है उनकी शादियाँ हो गई, वो एक हो रखे हैं, लेकिन आए दिन झगड़े, कलेश एक दूसरे से ट्रिगर होते रहते हैं। बॉन्ड ट्रॉमा क्रिएट हो रखा है, एक दूसरे के मिरर्स हैं, एक दूसरे के थ्रू दुनिया भर की चीज़ें सरफेस पर आती हैं और एक दूसरे के ऊपर ही हावी होते रहते हैं। तो जब तक ये लोग अपने ऊपर काम नहीं कर लेंगे, बहुत सारी नेगेटिविटीज़ रिलीज़ नहीं कर लेंगे, तब तक यही सब बना रहेगा। और कई ऐसे भी हैं जो Union चाहते हैं अपने डिज़ायर पर्सन से, लेकिन उनका जो है Union बहुत देर से होगा। ये वीडियो उन्हीं लोगों के बारे में है कि कौन से हैं वो लोग जिनका Union बहुत देर से होगा और क्यों उनका Union देर से होगा, इसके बारे में ये वीडियो है। आप में से कई लोगों को ये बात पता ही होगी कि आफ्टर awakening जो है वो हमारे चक्रास खुल जाते हैं। Subconscious माइंड जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, दबे हुए इमोशंस बहुत ज़्यादा सरफेस पर आते हैं। इसके अलावा जीवन में जो है नए लोग आते हैं और ये जो नए लोग हमारे जीवन में आते हैं, इनका हमारे साथ किसी तरीके का कार्मिक अकाउंट रहता है। ये हमारे मिरर्स भी होते हैं। इनके साथ कई बार हमें बहुत कनेक्टिविटी भी होती है, लेकिन कई बार इन्हीं लोगों की वजह से जो है हम बहुत ज़्यादा ट्रिगर भी हो जाते हैं। तो ये तीन चार चीज़ें हैं जो कि फोर डी में व्यक्ति एक्सपीरियंस करता है। एक तो उसका Subconscious माइंड एक्टिव होता है और बहुत से स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस भी उसको हो रहे होते हैं और उसको अपने चक्रास में भी किसी तरीके की सेंसेशंस जो हैं फील होती हैं काफ़ी स्ट्रांगली और नए लोग जीवन का हिस्सा बनते हैं, ठीक है, जिनका प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ रहा होता है। अब फोर डी में व्यक्ति को अपना प्योरिफिकेशन करना है, अपना शुद्धि करनी है है ना, उसको इनर वर्क करना है, उसको डीप क्लेंजिंग करनी है, प्लानिटरी ब्लॉक्स हटाने हैं, काफ़ी कुछ है जिसके ऊपर उसे काम करना है, उसे सेल्फ पे बहुत ज़्यादा फोकस करना होगा। लेकिन जब उसका समय शुरू हुआ खुद के ऊपर काम करने का, खुद को ट्रांसफॉर्म करने का, खुद का शुद्धिकरण करने का, तो कई लोगों के साथ ऐसा हुआ है कि फोर डी में आने के बाद जो है लोगों को, कई लोगों को जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आने लगा ऑकल्ट में, जैसे Astrology में, न्यूमरोलॉजी में, वास्तु में, तंत्र में, मंत्र में और टैरो में, कई ऐसी चीज़ों में उनका इंटरेस्ट इतना ज़्यादा आने लगा। और इन चीज़ों से जब वो इंट्रोड्यूस हुए तो उनको लगा कि ये चीज़ें मैं ऑलरेडी जानता हूँ, बहुत ईज़िली उनको ये चीज़ें समझ आ रही थी। और ना केवल उन्हें बहुत ईज़िली ये चीज़ें समझ आ रही थी, कई लोगों के साथ ऐसा हुआ है कि इन चीज़ों में, इन चीज़ों की वजह से उनका बड़ा नाम होने लगा, इन चीज़ों की वजह से उनकी बड़ी अर्निंग्स होने लगी, काफ़ी पैसा जो है उनको इन सब चीज़ों की वजह से जो है मिलने लगा। ये जो गूढ़ विद्याएँ हैं, गुप्त विद्याएँ हैं, इनकी वजह से उनको काफ़ी पैसा जो है मिलने लगा जब वो फोर डी में हैं। कितनी हाउसवाइफ्स हैं जिनकी आफ्टर अवेकनिंग वो कोई टैरो कार्ड रीडर्स बन गई। कितने ही गवर्नमेंट जॉब वाले हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं कि जब वो फोर डी में आए, अचानक उनको जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आने लगा एस्ट्रोलॉजी में, टैरो में, मंत्रास, तंत्रास, रेकी, हीलिंग्स, बहुत सी ऐसी चीज़ों में उनको बहुत इंटरेस्ट आने लगा, क्रिस्टल्स और you know ना केवल इंटरेस्ट आने लगा, उनको ऐसा लगा कि वही चीज़ें ऑलरेडी जानते हैं, थोड़ी सी भी वो नॉलेज ले रहे हैं तो और ज़्यादा ज्ञान उनकी तरफ फ्लो हो रहा है, और ज़्यादा चीज़ें उन्हें समझ आ रही हैं। और कई लोगों के साथ तो ऐसा हुआ है कि इस नॉलेज की वजह से, इस तरीके की नॉलेजेस या गूढ़ विद्याओं की नॉलेज की वजह से बड़ी फ़ैन फॉलोइंग बनी है। सोशल मीडिया पे लाखों लोग, हज़ारों लोग उन्हें फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। अब सीन ये है कि ये जो लोग हैं ना, जिनकी अवेकनिंग के बाद फोर डी में आने के बाद अचानक उनके साथ बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं, बहुत बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं, बहुत सारे लोग जो हैं उनके इस ऑकल्ट नॉलेज की वजह से, इस तरीके की ज्ञान की वजह से बहुत सारे लोग उनसे जुड़े हैं, बहुत सारे लोग उनकी तरफ आए हैं और इस वजह से उनको अच्छा भी बहुत लगता है और पैसा भी उन्होंने बहुत कमाया है। लेकिन अगर इनमें से कोई ऐसा इंसान है जिसके अंदर डिज़ायर थी, उसकी अवेकनिंग हुई थी किसी पर्सन के थ्रू और उसके अंदर इच्छा थी कि मेरे को जो है Union मेरा हो जाए इस पर्सन के साथ, ये मेरी शक्ति है, मैं इसका शिव हूँ या वो मेरा शिव है, मैं इसकी शक्ति हूँ, अगर इस तरीके का कॉन्सेप्ट उसके माइंड में बहुत ज़्यादा चलता था और किसी मतलब कनेक्शन के थ्रू ही उसकी awakening हुई थी, तो आप देखना ऐसे जो लोग हैं ना, इनका Union बहुत देर से होगा या फिर होगा ही नहीं। पता है क्यों? इनके अंडर जो लोग आए हैं मदद मांगने के लिए, इनके पास जो लोग आते हैं हेल्प के लिए, रिलेशनशिप में परेशान लोग जो इनकी तरफ आएँगे सॉल्यूशंस के लिए, आप देखना उनमें से कई लोगों का कल्याण हो जाएगा। इनकी तरफ जो मदद के लिए आएँगे, इनसे जो हेल्प मांगेंगे, रिलेशनशिप में कई जो परेशानियों में होंगे, इनकी गाइडेंस जो लोग कई लोग लेंगे, उनमें से कई लोगों का कल्याण हो जाएगा। मतलब उनके Union हो जाएँगे, उनके वो एक हो जाएँगे अपने पार्टनर के साथ, लेकिन इनका Union बहुत देर से होगा ज़्यादातर लोगों का, या फिर होगा ही नहीं, ठीक है। कारण ये है दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ, कारण ये है आफ्टर awakening फोर डी में जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा Subconscious माइंड खुलता है, स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस होते हैं, एनर्जीज़ के बड़े एक्सपीरियंसेस होते हैं, साइकिक एबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं, गूढ़ चीज़ों में जो है बड़ा ध्यान जाने लगता है, गूढ़ विद्याओं की तरफ बड़ा इंटरेस्ट आने लगता है, लेकिन देखो अल्टीमेटली हमको जो है फोर डी में सिर्फ अपने शुद्धिकरण के ऊपर फोकस करना है। हमारे जीवन में आफ्टर awakening कार्मिक्स आते हैं, वो हमारे मिरर्स भी हैं, उनके थ्रू यूनिवर्स जो है हमें हमारी ही past life की रिफ्लेक्शंस दिखा रहे हैं या हमारे ही अंदर की इंटरनल रिफ्लेक्शंस दिखा रहे हैं। अब कुछ लोग ऐसे हैं कि आफ्टर awakening उनकी लाइफ में ऐसे ज़्यादा लोग नहीं आए, थोड़े से ही कार्मिक्स थे, बट जैसे जैसे उन कार्मिक्स जैसे जैसे अपने अंदर काम किया वैसे वैसे बाहर से भी कार्मिक के साथ उनका जो है कार्मिक अकाउंट सेटल हो गया, कार्मिक ब्लॉकेज हटा और जो उन्हें चाहिए था वो मैनिफेस्ट हो गया। लेकिन ये जो लोग हैं जिनकी awakening के बाद उनके फोर डी में जाने के बाद अचानक से बहुत सारे लोग उनको फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि किसी तरीके की गूढ़ नॉलेज उनके पास है, किसी तरीके की बड़ी कुछ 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 है ज्ञान उनके पास जिसकी वजह से लोग उनकी तरफ बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। ना केवल कि लोग उनकी तरफ आ रहे हैं, वो लोग जैसे इनके साथ एक बहुत अपनापन भी फील करते हैं, एक बहुत कनेक्शन भी फील करते हैं इन लोगों के साथ, ठीक है। तो ये जो लोग हैं ना जिनके पास इतने सारे लोग आए हैं, इनका Union तब तक नहीं हो सकता जब तक कि इनके इनके जीवन में जो ये सारे लोग आए हैं, चाहे हज़ारों में आए हैं और चाहे लाखों में आए हैं, जब तक ये लोगों का कल्याण नहीं होगा, जब तक इन लोगों के साथ इनकी कार्मिक एनर्जी सेटल नहीं होगी, ठीक है, जब तक वो कार्मिक अकाउंट जो, जो इतने सारे लोगों के साथ इनका है, जब तक वो ख़त्म नहीं होगा, जब तक वो सेटल नहीं होगा, तब तक इनका इनर Union नहीं हो सकता है। और अगर इनर Union नहीं होगा तो बाहर से भी जो इनका हाई वाइब्रेशनल पार्टनर है जिसके लिए इन्हें डिज़ायर है, ये उसको मैनिफेस्ट नहीं कर पाएंगे। इनके नीचे जो लोग होंगे, इनके पास जो लोग आएंगे, उनमें से कई लोगों की वो डिज़ायर पूरी हो जाएंगी जो ये अपने जीवन में चाहते हैं। और इनको सोच सोच के हैरानी हो सकती है कि मैं इन्हें रास्ता दिखा रहा हूँ या दिखा रही हूँ, इनका कल्याण हो रहा है पर मेरा क्यों नहीं हो रहा है। इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि आपका जो कार्मिक अकाउंट है वो बहुत बड़ा है, ठीक है। आफ्टर awakening हमारे जीवन में हमारे कार्मिक्स आते हैं, तो वो लोग जिनके आफ्टर awakening कार्मिक इतने ज़्यादा हैं, लाखों में है, हज़ारों में है, तो ये है कि बहुत ज़्यादा कार्मिक अकाउंट है। और ये जितने लोग आपकी लाइफ में आए हैं दुखी परेशान, because astrologers, healers, इनके पास आते कैसे लोग हैं, दुखी तो लोग आते हैं, परेशान उलझे हुए लोग आते हैं। तो जब तक जब तक इन लोगों के साथ कार्मिक एनर्जी क्लीन नहीं होगी, कार्मिक अकाउंट क्लियर नहीं होगा, तब तक वो जो आप चाहते हो सबसे ज़्यादा अपने जीवन में, तब तक वो पूरा नहीं होगा। और कारण सिर्फ यही है कि आपका कार्मिक अकाउंट जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, लेकिन पैसा एक समय के बाद उनको हैप्पीनेस फील नहीं कराएगा, बल्कि उनको उदासी रहेगी। और कई बार वो ये सोच सकते हैं कि जो लोग मेरी तरफ आए मदद के लिए, सजेशंस के लिए, हीलिंग के लिए, Astrology के लिए, उनमें से कितने सारे लोगों की कई इच्छाएँ पूरी हो गई, उनकी कई ऐसी इच्छाएँ थी जो आप चाहते थे अपने जीवन में कि ऐसा कुछ अच्छा मेरे साथ हो, लेकिन उनकी पूरी हो जाएगी, लेकिन इन लोगों की नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि इनका कार्मिक अकाउंट बहुत ज़्यादा बड़ा है। काफ़ी सारे लोगों के साथ इनकी एनर्जीज कनेक्टेड है पास्ट लाइफ से। ठीक है, इस लाइफ में जब तक ये अपने आप को इंटरनली अपग्रेड नहीं करेंगे, इंटरनली अपग्रेड नहीं करेंगे, जब तक इनकी एनर्जी नहीं उठेगी। और एनर्जी कैसे उठती है ऊपर, है ना? एनर्जी कैसे उठती है ऊपर? एनर्जी ऐसे उठती है ऊपर कि जैसे जैसे इन, ये जो सारे लोग आपके जीवन में आए हैं ना, आप देखो सब दुखी होंगे, परेशान होंगे, किसी ना किसी चीज़ में उलझे हुए होंगे। तो जब तक इन लोगों के थ्रू यूनिवर्स आपको ही आपकी पास्ट लाइफ की रिफ्लेक्शंस दिखा रहे हैं, आपके इंटरनल रिफ्लेक्शंस दिखा रहे हैं, ठीक है, तो उनके थ्रू ना भगवान यूनिवर्स आपको काफ़ी चीज़ें मिरर कराने की कोशिश करेंगे। आपको अपने अंदर झांकना है और अपने ऊपर वर्क करना है, अपने आप से क्वेश्चन करना है कि इतने सारे दुखी लोग मेरे जीवन का हिस्सा क्यों बने, ये सब लोग क्यों परेशान हैं, इनके साथ मैं इतना क्लोजली कनेक्टेड हूँ, ये मुझे इतना पसंद करते हैं, ये मुझसे मदद मांग रहे हैं, मेरे जीवन का हिस्सा बन गए हैं। पर ऐसे लोग मेरे जीवन का हिस्सा क्यों बने हैं जो सब परेशान हैं, दुखी हैं, तरस रहे हैं, कुछ चाहते हैं, ये पीस में क्यों नहीं है? ऐसे लोगों को मैंने क्यों मैनिफेस्ट किया? ऐसे लोग मेरे जीवन का हिस्सा क्यों बन गए हैं? ये अपने आप से क्वेश्चन करना है और स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करनी है, इनर शुद्धिकरण करना है, Subconscious माइंड को हील करना है। कई बार इतने सारे लोगों से जुड़ने के बाद, बहुत सारा पैसा कमाने के बाद इंसान के अंदर जो है बहुत ज़्यादा ग्रीड बढ़ जाता है, कंपटीशन की एनर्जी बढ़ जाती है, घमंड बहुत बढ़ जाता है। और इन सब चक्रों में भी जो है व्यक्ति फिर जो है ये जो कार्मिक लोग, इतना सारा कर्मा है, इतने सारे कार्मिक लोग हैं, इनके साथ वो एनर्जी सेटल होने की बजाय कई बारी और व्यक्ति जो है इनके साथ अपनी एनर्जीज को उलझा देता है और अपना कार्मिक अकाउंट बढ़ा देता है। और अगर वो इन्हीं सब में उलझा रहा ना, आगे चल के देखना ऐसे व्यक्ति को वात या कफ जो है दोष हो जाएँगे, वात या कफ दोष हो जाएँगे। अगर कफा दोष हो तो
चालीस प्रकार की बीमारियाँ शरीर पर आ सकती हैं। वात दोष से अस्सी प्रकार की बीमारियाँ आती हैं।
और आप देखना हमेशा जो एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं या डॉक्टर्स होते हैं या कई बार जो ये हीलर्स होते हैं, आप देखना इनका एंड टाइम, जो लाइफ की एंड टाइम होता है ना, मृत्यु का टाइम होता है, वो बड़ा ख़राब रहता है, वो बहुत दर्दनाक रहता है। क्यों? क्योंकि ये इतने सारे लोगों जो आपकी ज़िंदगी में आए वो आपके कार्मिक अकाउंट्स थे, उनके थ्रू यूनिवर्स आपको आपकी रिफ्लेक्शंस दिखा रहे थे पास्ट लाइफ की और इंटरनल रिफ्लेक्शंस दिखा रहे थे। लेकिन क्या हुआ, इनके थ्रू जो मिरर आपको दिखाया जा रहा था वो तो आपने देखा ही नहीं, आप सिर्फ कमाने में बिजी हो गए, या वो लोग जो आपकी तारीफ़ें कर रहे थे, आपके साथ कनेक्टिविटी फील कर रहे थे, बस आप उन्हीं सब चीज़ों में खोए रहे, उन्हीं चीज़ों में खुश होते रहे। आपकी नॉलेज की जो वो तारीफ़ें कर रहे थे, जो भी गुण गुण विद्याओं में आपका ज्ञान था, उन सब चीज़ों की वो जो आपकी रात दिन तारीफ़ें कर रहे थे, बस आप उन तारीफ़ों में ही खुश हो रहे थे। लेकिन
अब ये है कि कहीं ना कहीं आपके अंदर कुछ एक है जिसको आप चाहते हैं, जो आप पाना चाहते हैं, जिस लेवल पर आप पहुंचना चाहते हैं, वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। इन लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा जिनकी आफ्टर अवेकनिंग बहुत ज़्यादा लोग उनके साथ जुड़े हैं, इनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि इनका कार्मिक अकाउंट बहुत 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 बड़ा है, ठीक है। तो अगर ये ऐसे ही लोगों में खोए रहे, ऐसे दुखी लोगों में जो ग्रीफ में पड़े हुए लोग हैं, ऐसे ही लोगों में रहे, तो इनकी हेल्थ पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। ऐसे लोगों का लीवर बहुत ज़्यादा जो है इफ़ेक्ट होता है। हम जब खुश रहते हैं तो हमारा लीवर भी बहुत हेल्दी रहता है। जब हम जब दुखी रहते हैं या दुखी लोगों के साथ रहते हैं तो लीवर पे बहुत बुरा इफ़ेक्ट आता है। तो बहुत सारे इश्यूज जो हैं इनके जीवन में हो सकते हैं, ठीक है। मेंटली और हेल्थ वाइज दोनों जगह पर इफ़ेक्ट पड़ सकता है। ऐसे लोगों के साथ जुड़ने के बाद वेट बहुत गिर सकता है या वेट बहुत बढ़ सकता है। लेकिन ये हो इसलिए रहा है क्योंकि आप ना कमा रहे हो, आपको अप्रिसिएशन मिल रही है, आप खुश हो, आपको जो चीज़ें मिल रही हैं उन चीज़ों को पाके आप बहुत खुश हो, लेकिन आप वो जो यूनिवर्स आपसे जो कम्युनिकेट कर रहे हैं उसको नहीं सुन पा रहे हो आप, उसको आप सुन ही नहीं पा रहे हो कि इन लोगों के थ्रू यूनिवर्स जो है वो आपको मिरर दिखा रहे हैं कि ये लोग ऐसे ही नहीं आ गए तुम्हारे जीवन में अचानक से, ये हज़ारों लोग और लाखों लोग ऐसे ही नहीं आ गए, ये सब तुम्हारे कार्मिक अकाउंट्स हैं, ये सब तुम्हारी इंटरनल रिफ्लेक्शंस हैं। और जब तक तुम अपने अंदर अपने आप को अपग्रेड नहीं करोगे तुम्हारे अंदर Union नहीं हो सकता, और जो भी चीज़ तुम अल्टीमेटली बाहर से चाहते हो मैनिफेस्ट करना वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो इन लोगों के साथ कार्मिक अकाउंट्स ख़त्म जब होगा तब जाके इन लोगों का इंटरनल Union होगा, और तब जाके जो है जो ये चाहते हैं, चाहे पर्सन को चाहे कुछ और, वो तब इनको मिलेगा, ठीक है। तो कुछ लोगों का Union जो है बहुत देर से होगा क्योंकि उनका कार्मिक अकाउंट बहुत ज़्यादा बड़ा है। ऐसे लोग tarot card readers, astrologer, reiki healers, doctors, crystal healers या कोई पंडित, कर्मकांडी पंडित जो कि पूजा पाठ करता है, ऐसे लोग हो सकते हैं, ठीक है। तो आपके जीवन में जो भी लोग आ रहे हैं, जो आपसे कनेक्टिविटी फील कर रहे हैं, जो आपसे मदद मांग रहे हैं, वो सभी लोग आपके इंटरनल रिफ्लेक्शंस हैं, वो सभी लोग आपके कार्मिक अकाउंट्स हैं, ठीक है। अगर आप ऐसे ही लोगों में उलझे रहे डेफिनेटली आपकी हेल्थ या मेंटल हेल्थ पर असर देखने को मिलेगा, ठीक है। और अगर इन लोगों के थ्रू यूनिवर्स जो आपसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, अगर उस चीज़ को समझ के आप अपने अंदर काम कर पाए तो आप देखोगे आप भी अपग्रेड हो रहे हो और आपके साथ जुड़े हुए लोग भी अपग्रेड हो रहे हैं। आपके अंदर भी एनर्जी उठ रही है, इन लोगों के अंदर भी एनर्जी उठ रही है, कार्मिक अकाउंट सेटल होगा और जो आप चाहते हो वो मिलेगा। डेफिनेटली ऐसे लोगों को थोड़ा सा देर से मिलेगा, लेकिन और शायद कुछ लोगों को ना भी मिले, जो वो चाहते हैं, जो उनकी डिज़ायर है, शायद वो ना भी पूरी हो। कारण ये है कि वो जो यूनिवर्स की जो जो यूनिवर्स उनसे कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं इन लोगों के थ्रू, उस बात को वो समझ नहीं पा रहे हैं, ना वो सुन पा रहे हैं। कारण ये है कि आवाज़ें बाहर जो इतने सारे कार्मिक हैं उनकी इतनी ज़्यादा हैं कि जो कि जो यूनिवर्स की आवाज़ है वो, वो, वो नहीं सुन पा रहे हैं, क्योंकि वो इन्हीं लोगों में उलझे हुए हैं। और इन्हीं लोगों में अगर वो उलझे रहे तो हेल्थ पे बहुत बुरा इफेक्ट देखने को मिलेगा। जब आप ऐसे ग्रीफ दुखी लोगों के साथ बहुत रहते हैं तो आपके ऊपर भी वो एनर्जी आती है, आप भी, आपकी भी हेल्थ इफ़ेक्ट होती है। ज़्यादातर देखा गया है कि जो ये एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं या ये जो ब्राह्मण्स होते हैं जो कर्मकांडी पूजा पाठ जाप वाप करते हैं, या जो वकील होते हैं, एडवोकेट्स होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, इनका अंतिम समय ज़्यादातर लोगों का जो है बहुत ख़राब पाया गया है या इनके जीवन में बहुत नेगेटिविटी रहती है। कारण यही है क्योंकि ये नेगेटिविटी से घिरे हुए हैं तो उनके जीवन में भी नेगेटिविटी रहती है, दुख रहता है, परेशानियां रहती है और इनका अंतिम समय भी ज़्यादातर ये देखा गया है कि बड़ा दर्दनाक बीतता है। तो आफ्टर awakening अगर आपके साथ भी किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि अचानक से जो है बहुत सारे लोगों के साथ आप जुड़ गए हो because of your some knowledge, है ना, और ज़्यादातर लोग आपके पास जो है दुखी ही आते हैं, तो ये सब लोग आपको मिरर दिखा रहे हैं, शीशा दिखा रहे हैं आपकी कई पास्ट लाइफ्स का, कई जन्मों में आप ऐसे ही रहे हो, ठीक है। आपकी इंटरनल रिफ्लेक्शंस इस फॉर्म में जो है एक्सटर्नली आपके सामने आ रही है। अब आपको टाइम निकाल के जो है ना, आपकी जो भी नॉलेज है, जिन चीज़ों में आप लगे हुए हो, उससे थोड़ा सा समय निकाल के जो है डेली आप जो है इनर वर्क करें, ठीक है, बेसिक प्रैक्टिसेस करें और साथ साथ जो है अपने Subconscious माइंड को हील करें। और समय समय पर आपकी ग्रीड आपको फंसाएगी, आपका घमंड आपको फंसाएगा, आपका ओवर इमोशनल एटीट्यूड आपको आगे बढ़ने नहीं देगा। लेकिन आपने खुद को देखना है, आपने खुद को भी ऑब्जर्व करना है और आपने देखना है कि ये कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिसने मुझको अटका के रखा हुआ है और इन चीज़ों को, इन मेंटल ब्लॉकेजेस को, इन इनर ब्लॉकेजेस को आपने हटाना है। जैसे जैसे आप अपने अंदर अपग्रेड होंगे, आप देखोगे कि ये जो कार्मिक लोग हैं धीरे धीरे आपके जीवन से जाने लगेंगे, ये भी अपग्रेड होने लगेंगे, इनके साथ आपका कार्मिक अकाउंट सेटल होने लगेगा और आपके अंदर जो है एनर्जी ऊपर उठेगी, ठीक है। और जितना आपके अंदर एनर्जी ऊपर उठेगी उतना शरीर से रोग ख़त्म होंगे, जीवन से परेशानियां ख़त्म होंगी और जो भी आप चाहते हो धीरे धीरे आप उस, उस चीज़ तक, उस जगह तक पहुंचने लगोगे, ठीक है। तो इन लोगों का Union देर से होगा क्योंकि इनका कार्मिक अकाउंट बहुत ज़्यादा बड़ा है, ठीक है। सो that's it दोस्तों, यही था मेरा आज का वीडियो। Thank you so much, God bless you, bye bye.